हेलो, गुड मॉनिंग दोस्तों, इंडियन पॉलिटी के 14th lecture में आपका स्वागत है आज हम इंडियन पार्लियमेंट की discussion है, वो इस्टार्ट कर रहे हैं, काफी important हो जाती है आपको यहाँ पे दो तिंची धान रखनी है, एक तो होता है राष्ट पती और इसके बाद में एक साइड होती है, लोक सभा और एक साइड होती है, राज्य सभा लोक सभा है, वो लोड सदन होता है, और राज्य सभा होता है, वो होती है अपर सदन और जैसे हम लोग जानते हैं कि राज्य सभा कभी डिजोल नहीं होती इसके सदस्यों का जो कारियकाल हो 6 साल होता है और लोग सभा के सदस्यों का कारियकाल 5 साल होता है और ये कभी भेंग की जा सकती है और जो परधान मंत्री है वो वैसे कहते हैं कि लोग सबागे बहुम्मद अलकानेता होता है बिट ऐसा को जुरूरी नहीं है परधान मंत्री राज्य सबागे भी किसी सदस्य को बनाय जा सकता है जैसे कि मनमौन सिंग जी को बेले बनाय गया था तो ये कुछ फेक्ट हमें धान में रखने वैसे येल मतलब ही होता है कि जो पार्टी में होती है उस पार्टी का सदस्य है वो परसन है वो बेसिकली प्रधान मंत्री बनता है अब वो अपर सदन से भी बन सकता है चाहिए लोगर सदन से भी वो डिपेंड करता है कि कैसे कैसे है तो ये चीज़े हैं, संसद के अंदर बैसिकली तीन ती जाती हैं, ये आपको याद रखने हैं, एक तो राष्टरपती, एक साइट लोकसभा और एक साइट राजयसभा लोकसभा के बात करें, तो इसके लिए एक आर्टिकल अथ 79 आर्टिकल 79 ये कहता है कि बैसाब एक लोकसभा होगी, जिसका हैड होगा, परधान मंत्री होगा वगेरा वगेरा और राजयसभा के बात करें, इसके बारे में आर्टिकल 80 में उले क्या गया है मतलब कि राजयसभा के बारे में आर्टिकल 80 या अनुशद 80 में ये चीज़ मेंशन की गी है और देखो, अगर हम बात करें मेंबर्स की, तो स्टार्टिंग के जो बात ही न, उस टैम पे ये था कि लोकसभा में तो टोटल सिदसे थे 530 और राजयसभा के बात किया गयी थी, वो किया गयी थी 230 बड़ खर आपको पता है कि सदस्यों की संख्या बढ़ा दी गई है, तो वो फिक भी आपको द्यान में रखना है इसी के साथ एक चीज ओर होती है, लोकसभा राजयसभा को मिला के बनाया जाती है, वो क्या होती है? मंतरी परिशत तो हम लिए लिखते हैं यहाँ पे मंतरी परिशत अब बात करते हैं मंत्री प्रिश्चद के बारे में Article 91 में एक पॉइंट लिखा गया है Article 91 में एक सोड़ी जो 91 त कॉंचिन अमेंडमेंड हो था उसमें एक चैन्जेज किया गया था कि भई जो मंत्री प्रिश्चद है ना इसके सदस्यों के संख्या है ना वो टोटल मंत्री प्रिश्चद है ना उसके इसाब से लगपक कितनी होगी कितनी होगी सोच आप 15% मतलब की लोकस भाह में जितने मेंबर है ना उसमें से क्योल 15% मेंबर ही मंत्री बन सकते हैं जैसे हम इसम्मालों की लोकस भाह में 200 सदस्यों हैं तो मतलब टोटल 30 ही मंत्री बना सकते हो, आप मंत्री परिशद में 30 मंत्री होगी, 30 से ज़ादा मंत्री आप नहीं बना सकते हैं, तो आज लोग सब में 545 सीट हैं, तो 545 के साब से जो इनका बनता है 15%, उतने ही मेंबर मंत्री परिशद में मंत्री बन सकते हैं, सब लोग मंत् कि वंद Constitutional Amendment कब हुआ था यह हुआ था दो हजार सोचो जल्दी बिताओ यह हुआ था यह थिंक 2018 में 2013 में 2013 में हुआ था और इसमें यह चीज कलियर कर दी गई थी कि भाई मंत्री परिशद में मंत्रियों की संक्या है वो लोक सभा के जितने मेंबर हैं उनकी 15% ही होगी 15% से ज यह तो क्या होंगे इलेक्ट हो के एंगे यह चीज आपको धान में रखने हैं कि बात की गई थी वह इलेक्ट होने की अब बात ऐसी कि कोई ऐसा Community होए कोई ऐसा मलब समूदा आया है कि जिसको भाई सदस्य को इलेक्ट होके नहीं आए तो एक राश्टरपति के पास एक पा पारों ताकि आपको चीजें सिक्वेंस भाई याद रहती ही रहें कि आर्टिकल 332 यह कहता है कि यह राश्टरपति को ऐसा लग रहा है कि जो एंगलो इंडियन ना इनको भारत में मतलब सही रिप्रजेंटेंशन नहीं मिला है कोई भी मेंबर इलेक्ट नहीं हुआ है तो दोमेंबर को सिर्फ और सिर्फ です कि लोग सही राश्टरपति और राश्टरपति को मनोनित करे सकता है यह एक सदस्य होता है क्यों, आपको पता है कि पारलैमेंट कोई भी बिल पास करती है, वो तब तक एक नहीं बनता, जब तक राष्टरपती उस पे साइन नहीं करता, तो इसलिए घूम फिरके राष्टरपती भी एक तरीज़े संसत का एक एहम पार्ट हो जाता है, लोकसभा राजसभा है, इसके बाद में राष्टरपती की बाद देख लो, ट्रिपल तलाग का बिल था, लोकसभा से तो पहले पास हो गया था, और अभी राजसभा से भी पास हो गया था, अब लोकसभा और राजसभा की पास होने के बाद क्या हुआ, ये बिल जाएगा राष्टरपती के पास, और राष्टरपती इसके ओपर अपनी विट्व पाउर का भी यूज कर सकते हैं या वो इसको अनुमती दे सकते हैं उसके बाद में अनुमती दे दी तो यह एक एक्ट बन जाएगा यह प्रोशेजर होती है तो मिलब बिना राष्टरपदी के कोई भी एक्ट अवो बन नहीं सकता शिदा शिदा इसके बाद में बात याती है कि जो होती है हमारी राज्यसभा इसमें भी सदस्यों को मनोनित किया जाता है तो राजे सभा में जो सदसे मनोनित किया जाते है ना उनकी संग क्या होती है बारा लोग सभा में कितनी होती है दो सदसे को मनोनित कर सकते हैं राजे सभा में बारा बारा कौन कौन से फिल्ड के हो सकते हैं एक तुम जैसे बताऊं, विज्ञान फिल्ड से होता है, मलब साइन्स, इसके बाद में एक आर्ट या कलाज से हम बोल सकते हैं, इसके बाद में साहिते हैं, नहीं की लिटरेचर, और इसके उन्चोथा होता है, लोकसेवा, ये चार ऐसे एरियां, इनके आधार पे 12 मेंबरों को मनोनित किया जाता है, राज्यसभा में, ये धान रखना है, राज्यसभा के भी डिजोन नहीं होती, 6 साल का टाइम प्रियेड होता है, ठीक है, ये चीज़ होगी, अब बात आती है कि भाई, पार्लामेंट के काम अगेरा के हैं, थोड़े वो भी हम देखते हैं आपे, द सकता है, पहले कानून नाहीं होता है कि पहले तो एक फॉर्मेट त्यार करना है है कि पर pregnant आपना है, ये पर रचशे हैं बता है कि पार्षा होगा है, जैसे एक्जाम्पल लेते हैं, त्रिपलMusic ये लेते है, त्रिपल टिलाग पर में कानून बनाना है, तो इसके लिए क्या हो और चार्टिंग रॉक्ट यौर्ट में प्रकाशित कर दियागा इसके बाद में तब आजब राज़्यस्वा में कहीं भी क्रुडूस्ड के जाएगा वहाँ से पास होगा फिस्वे डूसरे 70 में पास होता है इसके बाद में उसको वो आगे राश्रप्ति की एक्ट मिलती है और तब जाके वो एक्ट बनता है तो ऐसी सारी प्रोसिजर होती है अब देखो इसके लिए ना छोट-छोटी जीज़ा आती है जैसे आपको बता रखना चाहिए एक तो आती है समीति क्योंकि जब बील है ना सलता है ना मैं लोग समीतियों के तरूट चेह करता है कि भाई यह सही है नहीं यह कौन-कौन से इर्रस वगरा है इस तके समीति उसका पूरा जो खाका सिस्टम है तरह पोस्ट मार्टम जैसे सारे अच्छे से बिल को वेरिफाई करती है तब जाके वो बनता है अब बात ऐसी है कि जो बिल होता ह हाँ ना इनहीं की विदेक ये कहों-कौन से टाप की होते हैं तो अबीं मैं विदेक को डिसकस करेंगे विदेक यह यह == बिल जैसे देखो basically अगर हम गो divide करना तो तीन टाइप के होते हैं ये एक side हम लिख सकते हैं आप मनी बिल और इसके साथ इसमें financial बिल क्योंकि money और financial बिल कुछ-कुछ थोड़े सेम सही होते हैं दूसरा होता है साधारन या ordinance साधारन बिल ठीक है इसके बाद में आता तर तीसरे की तीसरा होता है यह आप पर conjunction amendment यानिकी सिविधान संसोधन विदेग तो देखो जो money बिल है ना यह तो actually article 110 है यह आपको धान रखना है article 110 में इसके टोपिक दिये गए है कि इन इन टोपिक से लिटेट कोई भी बिल लाया जाता है तो वह money बिल होगा और वसे देखो जो final power होती है कि कौन सा बिल किस टैप का है यह सारी power होती है speaker के पास लोग सभा का जो speaker होता है वो decide करता है कि यह money बिल है वो नहीं है अगर उसने बोल दया कि हाँ भैसा भी money बिल लाया तो वह money बिल होगा चाहिए वो किसी से भी लिटेट हो सारा मामला डिपेंड उन पर करता है बट फिर भी यह अलग-लग distribute कि गया है कि भाई article 110 में topic दिये गया है कि यह topic pixel डेट को भी बिल लाय जा रहा है तो वो money will से होगा financial बिल है इसके बारे में financial बिल वैसे दो टाइप की होते है financial बिल first और financial बिल second financial बिल जो first है ना इसके बारे में article 117 एक है और इधर जो financial बिल second है इसके बारे में article 117 दो है तो ये थोड़ आपको ध्यान में रखना है Money Bill के लिए Article 110 में टोपिक दिये गए है Financial Bill First और Second 2 तरह के होता है Ordinance Bill के अगर हम बात करें दोको Ordinance Bill अना साधान विदेख ये भी दो टाइप के हो जाते हैं एक तो हम बात करें कि जो नॉर्मल होते हैं और एक होता है नीजी मतलब एक तो कोई जैसे मंत्री पेस कर रहा है तो वो भी लोगया और एक होज जैगा नीजी बिल नीजी विदेख आपने सुना होगा Private Bill जो Private Bill का मतलब ये होता है कि वो Member Parliament का जो वैसे कोई मंत्री नहीं है नॉर्मल से जैसे मंतलब कि MP है Parliament में आपको बताए MP बैठते है Member of Parliament तो कोई भी Normal MP जो कि मंत्री वगरा कुछ नहीं है एकदम Normal वहाँ पे MP है अगर वो कोई बिल लेके आता है तो उसको Private Bill या पिर उसको नीजी विदेख के नाम से जानते है ये चीज आपको थोड़ी कलियर होनी चीए कि आप सुचो कि Private Bill मतलब कोई और ही परसन थर्ड परसन है वो जाकर बिल इंट्रोडूस करा है नहीं ऐसे नहीं हो सकता Member of Parliament ही कम से कम बिल इंट्रोडूस कर सकता है साम आद्मी वहाँ पर जाके अपना बिल लेकि नहीं जा सकता हूं और Constitution Amendment की बात करें तो इसके बार में 368 आर्टिकल में मैंशन है सारे पॉइंट्स तो यह ओग इस तरिके से अब देखो हम यह देखते हैं सबसे बहले Money Bill के बारे में कि Money Bill में कौन-कौन से टोपिक हैं जो आते हैं थोड़ा हमारे चीज़े कवर हो जाएंगे देखो एक स्कीन हाँ इजहीं पर डिस्टर कर लेते हैं ताकि थोड़ा समझ में आजए एक बार को रब इरेजर लेते हैं Money Bill को में यहाँ पर कवर करते हैं देखो कोई भी बिल है ना वो Money Bill तब होगा जब इन में से कोई एक टोपिक सामिलो कौन-कौन से टोपिक हैं या तो देखो गवर्मेंट है मतलब देखो, आपको मसि शी भी सी बात दो dawा ना तो Money Bill का मतलब होता है कि वो important हो जाता है financially वो bill basically money bill होता है अब आपको यहां लगया तीप जादूं कि जो आधार था ना इसको भी Parliament में money bill के तोर पर इंट्रोडूश किया गया था कैसे क्योंकि आधार को जो PDS वाली facility देना इसमें compulsory कर दिया गया था क्यों compulsory ऐसे कर दिया गया उस संचित निदी से वो पैसा आता है और उसके थिरू वो डिस्टिबूट के जाती है लोगों को नाज वगरा जो भी चीज़ें डिस्टिबूट के जाती है अब गोर्मिन ने क्या दिमाग लगया कि बाई साब जो आधार है ना वो मतलब PDS के लिए mandatory कर दिया अब इसका मतल क्या हुआ यह भारत के लिए संचित निदी पर मतलब इस पर इफेक कर रहा है तो इसलिए इसको पैसे से टेनर करके और एज़े मनी बिल इंट्रोडिउस किया गया था खैर इस पर कॉंट्रावर से भी काफी ग्रेट हुई थी बट वो हमारे लिए यहां पर इंपोर्टें राष्णपति लेनी होती है इसलिए मनी बिल को राष्णपति रोके नहीं रख सकते राजसभा में इसके पास 14 days की power होती है कि वो इसको रोग ले बस बाकि वो इसके discuss विसके कुछ भी कर सकती है बट मतलब उसका कोई change नहीं कर सकती है 14 दिन बैठ के आराम से discussion कर सकती है गाली दिसके कुछ भी कर सकती है हाँ भाई अच्छा नहीं कहना उन्हें बहुत बेकार किया वगरा वगरा बट जो कहते है ना final power वो लोकसभा के पास ही होती है जो इसका लोकसभा ने done कर दिया वो ही final हो जाता है इससे के साथ इससे के भारत की गवर्मेंट इन्वले इंडियन गवर्मेंट के ओपर कोई पहले का loan वगरा है वो चुकान है तो उसको लगके कोई भी changes गया गया हो तो वो सारे जो bill होते हैं वो actually money bill में count है वो कह जाते हैं इससे के साथ इससे में आपको बताया ना कि जो PDS में जो पैसा कोई भी चीज़े दी जा रही है Consolidate funds के थ्रू तो वो भी संचीत निदी से आ रहा है इसका मतलब उससे related कोई bill है वो money bill हो जाएगा और इससे बैसे पर गवर्मेंट ने बाधार को as a money bill introduced किया था हो गई यह सारे चीज़ें इसी के बाद में एक छोटी चीज आपको हैं बता देता हूं कि जो आपके दिमाग में आओगा क्या गवर्मेंट के पास पैसा है वो कहां कहा होता है गवर्मेंट के पास जो पैसा है ना वो तीन फंडों में होता है एक तो होता है संचीत निदी या जिसे हम बोलता है Consolidate fund जो की सबसे man होता है makes from जो पैसा संचीत निदी यानि के Consolidate fund से पैसा निकालना हो तो पारलेमेंट की अनुमती लेनी पड़ती है बिना पारलेमेंट की अनुमती से आप इससे पैसा नहीं निकाल सकते ये फेक्ट आपको याद रखना है दूसरे टैप का एक फंड और होता है जो होता है पबलिक फंड ये फंड देखो बैसिकली पैसा निकाल लो इस फंड से तो पारलेमेंट की हमें अनुमती की ज़रूत नहीं होती हैं और मैं आपको उता दूं सिर्फ और सिर्फ गोर्मेंट इसके लिए आदेश जारी करते हैं ये इसमें पैसा कम होता है इतना नहीं होता जितना कि इसमें होता है Consolidate Fund में क्योंकि maximum जो government की जितने भी income होती है income tax वगरा capital tax और भी बहुत साय की tax से जो revenue होता है वो सारा का सारा government का पैसा संचित निदी में ही जाके जमा होता है पिर यहीं से Parliament की अनुमति से उसको यूज क्या जाता है public account में वो पैसा जाता है जैसे मैं आपको बता दूँ government आपको बता है कि stamp वगरा sale करती है post office के stamp होगे या पिर और भी जो पहले तार वगरा होता था telegram जासी जी जी ती राजस हुआ है यानि कि जो government को revenue से जो stamp बेस्ती है वहाँ पे भी टेक्स पैसे collect होते है या पिर चोट-चोटी government के पास saving जमा होती है वो सारा पैसा इसमें public account fund में जाता है और अगर इससे पैसा निकान लाओ तो उसके लिए parliament की अनुमतिकी ज़रूरत नहीं है तीसरा एक emergency fund होता है जो कि emergency के लिए यूज के जाता है तो वो खर अभी तक तो यूज नहीं किया गया बस मैं नहीं दो है आपको ये धान रखने कि public fund sorry public account fund or consolidation fund of India इन में difference क्या है तो यह हमने आप देख लिया है तो यह दो बेसिक बेसिक चीज़े हमने कवर कर ली अब जो बागी चीज़े है वो next article में हम देखेंगे तो फिलाल की discussion में इतना ही है तो thank you thank you very much for discussion